तो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है sikandar Mansuri. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Whirlpool के न्यू रेफ्रिजरेटर के बारे में। यानी दोस्तों दो हज़ार तेईस का Whirlpool का नया रेफ्रिजरेटर है, दो सौ उनसठ लीटर की नेट कैपेसिटी है। तो अभी दो हज़ार तेईस में दोस्तों जितने भी नए मॉडल आ रहे हैं वो नेट कैपेसिटी के साथ में आ रहे हैं, यानी गवर्नमेंट के नॉर्म्स के हिसाब से कोई भी ब्रांड उसकी एक्चुअल कैपेसिटी ही दिखा सकता है, यानी यूजेस स्पेस कितना मिल रहा है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं whirlpool refrigerator के बारे में। यानी दोस्तों Whirlpool का नया रेफ्रिजरेटर आया है दो सौ उनसठ लीटर का, वो भी कन्वर्टेबल टेक्नोलॉजी के साथ में। यानी दोस्तों दो हज़ार बाईस में इक्कीस में Whirlpool के जितने भी कन्वर्टेबल मोड आते मोड वाले रेफ्रिजरेटर आते थे उसमें किसी भी फ्रिज में कन्वर्टेबल होता ही नहीं था। यानी कन्वर्टेबल के नाम पे Whirlpool कंपनी का एक फेक स्कैम था जिसमें लिखा था कन्वर्टेबल मोड, जिसमें फ्रीजर एक्चुअल फ्रिज में कन्वर्ट नहीं होता था। उन्होंने उन्होंने क्या रखा था कि भाई कन्वर्टेबल मोड है, मोड में होता था क्या था, खाली कूलिंग कम होती थी, ज्यादा होती थी, लेकिन उसका फ्रीजर का जो फ्रिज कन्वर्ट कभी नहीं होता था Whirlpool के फ्रिज में। तो फाइनली दो हज़ार तेईस में Whirlpool का रेफ्रिजरेटर आया है जिसमें Whirlpool का फ्रीजर एक्चुअल फ्रिज में कन्वर्ट होता है। तो दोस्तों Whirlpool का जो नया मॉडल है उन सभी के मॉडल नंबर और उनकी प्राइस लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है। अगर आपको बाय भी करना है तो बाय कर सकते हो या प्राइस भी चेक कर सकते हो। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। ये है Whirlpool का नया फ्रिज। इसकी कैपेसिटी है दोस्तों दो सौ उनसठ लीटर, यानी इसकी जो नेट कैपेसिटी है वो है दो सौ उनसठ लीटर की। तो स्टेनलेस स्टील फिनिशिंग के साथ में आ रहा है, काफी ज्यादा स्लिम फ्रिज है। यानी इसकी अगर चौड़ाई की बात करें, विड्थ की बात करें तो बाईस इंच का इसका विड्थ है। बाहर की जो दोस्तों जो फिनिशिंग आप जो देख रहे हैं ये स्टेनलेस स्टील की फिनिशिंग है, देखने में काफी शानदार है, पतला है, कॉम्पैक्ट है और लंबा है, चौड़ाई में कम है और टॉल है, लंबा है, तो यानी काफी अच्छा है दोस्तों। फ्रंट में इसका पैनल दिया है जहां से आप टेम्परेचर कम कर सकते हो, फ्रिज का और फ्रीजर का दोनों के टेम्परेचर आप कंट्रोल कर सकते हो। तो ये है दोस्तों इसकी star rating, two star rating के साथ में आ रहा है। पूरे साल भर में दोस्तों दोस्तों पूरे साल भर में दो सौ इक्यासी यूनिट पावर कंज्यूम करता है। इसकी नेट कैपेसिटी भी आप देख सकते हो, स्टार रेटिंग पे नेट कैपेसिटी इसकी लिखी है। पहले के रेफ्रिजरेटर में नेट और ग्रोस दोनों लिख के आता था, अभी डायरेक्टली टोटल जो टोटल रेफ्रिजरेटर के अंदर आपको जो टोटल कैपेसिटी मिलती है वो लिख के आ रहा है। दोस्तों ये है इसका पैनल जहां से आप इसका टेम्परेचर कम या ज्यादा कर सकते हो। लेफ्ट साइड का जो दोस्तों सेक्शन दिया हुआ है, यहाँ लेफ्ट साइड में आप फ्रिज का टेम्परेचर कम ज्यादा कर सकते हो। आपको सीधा बटन प्रेस करना है और यहाँ से आप टेम्परेचर इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो। और राइट साइड का जो पैनल है वहां से आप फ्रीजर का टेम्परेचर कम या ज्यादा कर सकते हो। तो इसमें राइट साइड में जो आप लास्ट वाला जो ऑप्शन देख रहे हो मिनी मिनी रेफ मिनी रेफ यानी उसका कन्वर्टेबल का फीचर है, जिससे आप बटन को होल्ड करना है, आपका फ्रीजर जो है फ्रिज में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी दोस्तों अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो, आपका फ्रीजर का कोई यूज नहीं होता है, तो इसके फ्रीजर को आप फ्रिज में कन्वर्ट कर सकते हो। फ्रिज में कन्वर्ट करने से फायदा होता है दोस्तों, आपको एक्स्ट्रा स्टोरेज मिल जाता है और फ्रिज में कन्वर्ट होने के बाद जो पावर कंजप्शन होता है दोस्तों वो भी कम होता है, यानी एनर्जी सेविंग काफी अच्छी देखने को मिल जाती है।
Look काफी अच्छा है, यानी जिसकी फिनिशिंग है काफी अच्छी है, स्टील वाली फिनिशिंग है। तो ये इसकी क्रोम फिनिशिंग दी गई।
दोस्तों इस फ्रिज के जो डोर है क्रोम फिनिशिंग के साथ में आ रहा है, यानी जो डोर की जो फिनिशिंग है काफ़ी अच्छी है और पॉकेट हैंडल के साथ में आ रहा है दोस्तों ये फ्रिज।
तो दोस्तों ये है पॉकेट हैंडल, यानी ये जो उसका हैंडल दिया है लेफ्ट साइड में आ रहा है। काफी सारे ब्रांड में पॉकेट हैंडल जो होता है फ्रंट की तरफ आता है, इसमें पॉकेट हैंडल जो आ रहा है दोस्तों साइड से आ रहा है। दोस्तों ये है इसका फ्रीजर सेक्शन। अभी आप देखेंगे इसके इस नए मॉडल में दो हज़ार तेईस में फ्रीजर के अंदर लिख के आ रहा है बाकायदा के कन्वर्टेबल फ्रीज फ्रीजर है। यानी इससे जो पुराने मॉडल आते थे उसमें कहीं भी कन्वर्टेबल मेंशन नहीं होता था, खाली डोर पे लिखा होता कन्वर्टेबल लिख के आता था, लेकिन जो एक्चुअल में फ्रीजर उसका फ्रिज में कन्वर्ट नहीं होता था। फाइनली दो हज़ार तेईस के Whirlpool के मॉडल में एक्चुअल कन्वर्टेबल आ रहा है, यानी फ्रीजर को फ्रिज में कन्वर्ट कर सकते हो। साथ में आपको एक मूवेबल आइस बॉक्स देखने को मिल जाता है, यानी अगर आपको इस रिक्वायरमेंट नहीं है आइस बॉक्स की तो निकाल के आप साइड में रख सकते हो। और एक ग्लास का सेल्फ देखने को मिल रहा है, जो ग्लास का सेल्फ है टफन ग्लास है। अगर आपको कुछ ज्यादा चीजें रखनी है तो उसको भी रिमूव कर सकते हो।
दोस्तों अब आते हैं इसके फ्रीज सेक्शन की तरफ। ये हो गया दोस्तों इसका फ्रीजर। अब आते हैं नीचे की तरफ है इसका फ्रीज सेक्शन।
ऊपर की तरफ आपको मिल जाता है फर्स्ट में pull out tray, easily pull out कर सकते हो। और नंबर ऑफ सेल्फ की बात करेंगे दोस्तों, आपको तीन सेल्फ मिल जाते हैं। पुल आउट पुल आउट वाले रैक को मिलाएंगे तो चार हो जाते हैं। तो जितने भी इसमें रैक दिए गए हैं सारे के सारे टफ एंड ग्लास वाले दिए गए हैं, यानी आप ज्यादा चीजें या हेवी चीजें रखोगे तो भी ये ब्रेक नहीं होता और टूटता भी नहीं है। तो ये है दोस्तों पुल आउट वाला ट्रे। फिर नंबर आप नंबर ऑफ सेल्फ चेक कर लीजिए, इसमें देखो वन एक पुल आउट वाला, सेकेंडरी ये दी गई है और इसके अलावा नीचे दो रैक और दिए गए हैं। और बीच का जो सेल्फ के बीच का जो स्टोरेज होता है दोस्तों वो काफी अच्छा है, यानी आप बड़ा यूटेंसिल्स या बड़ा बर्तन रखना है तो इसमें आप आसानी से रख सकते हो। तो आप इजीली जो बड़े बर्तन है इसमें आप रख सकते हो। सेकंड इसमें डिओडोराइजर दिया हुआ है, अगर स्मेल जो मिक्सअप होती है तो स्मेल मिक्सअप भी नहीं होगी, वो रिमूव हो जाती है इजीली। ये देखिए दोस्तों बीच का सेल्फ मतलब स्पेस, सेल्फ के बीच में स्पेस काफी अच्छा है। यहाँ पे दोस्तों डक्ट दिए गए हैं, मूवेबल डक्ट। यहाँ से इन, इसमें अगर आपको एयर फ्लो कंट्रोल करना है लेफ्ट या राइट आपके यूजेस के हिसाब से कि आपने कितना स्टोरेज किया है तो उसे एडजस्ट कर सकते हो, मूवमेंट कर सकते हो डक्ट को। अब आते हैं दोस्तों इसके वेजिटेबल बास्केट की तरफ। दोस्तों ये है इसका वेजिटेबल बास्केट। इसमें आप सब्जियां फल फ्रूट रखोगे तो वो मेंटेन रखते हैं, लंबे समय तक वो खराब नहीं होते हैं। इस वेजिटेबल बास्केट के अंदर ऊपर की तरफ एक ट्रे दिया हुआ है जिसमें सब्जियां और फल फ्रूट को जो एक्चुअल मॉइस्चर की रिक्वायरमेंट होती है वो मॉइस्चर मेंटेन रखता है। तो दोस्तों ये है इसका फ्रेश यानी डिओडोराइजर भी बोल सकते हो उसमें एक। आ, वैसे देखेंगे तो ये कुछ काम का नहीं है, कुछ महीनों ही चलता है, उसके बाद खराब हो जाता है। ये यहाँ से दोस्तों इसका मॉइस्चर कंट्रोलर, जहाँ से आप इसका मॉइस्चर कंट्रोल कर सकते हो। ये है इसकी हानीकॉम वाली ट्रे, जिसमें इसमें इसी ट्रे में दोस्तों मॉइस्चर कलेक्ट होता है और थोड़ी थोड़ी देर में वेजिटेबल और फ्रूट पे ड्रिप होता रहता है, जिससे आपकी सब्जियां खराब नहीं होती है, लंबे समय तक आपकी सब्जियां फ्रेश रहती है।
Whirlpool brand का ऐसा कहना है कि आप Whirlpool के इस वेजिटेबल बास्केट में जो भी सब्जियां रखते हो अप टू फिफ्टीन डे तक सब्जियां वेजिटेबल फ्रेश रहते हैं और वो खराब नहीं होते हैं। दोस्तों ये है इसका डोर का सेक्शन। डोर के साइड में अगर नंबर ऑफ सेल्फ की बात करेंगे तो आपको चार सेल्फ देखने को मिल जाते हैं, दो ऊपर की तरफ और दो नीचे की तरफ रैक मिल जाते हैं। छोटी बोतल बड़ी बोतल आराम से रख सकते हो, आपके मसाले सॉस की बोतल आराम से रख सकते हो। फ्लक्चुएशन की प्रॉब्लम होती है या बिजली के झटके ज्यादा होते हैं तो Whirlpool के इस फ्रिज में आपको अलग से स्टेबलाइजर लगवाने की जरूरत नहीं है। Whirlpool के इस फ्रिज में ऑलरेडी पहले से ही स्टेबलाइजर इनबिल्ट लगा हुआ है। दोस्तों ये Whirlpool का ये रेफ्रिजरेटर इन्वर्टर कंप्रेसर के साथ में आ रहा है, यानी इस फ्रिज का जो कंप्रेसर है मैक्सिमम एनर्जी सेविंग करने का काम करता है। यानी इसका जो कंप्रेसर है एक वेरिएबल स्पीड पे रन करता है, यानी फिक्स स्पीड वाला कंप्रेसर नहीं है। फिक्स स्पीड वाले कंप्रेसर प्रॉब्लम ये होती है दोस्तों, उसका जो पावर कंजप्शन होता है काफी ज्यादा होता है और कंप्रेसर की लाइफ भी कम होती है। तो इसमें एक वेरिएबल स्पीड वाला कंप्रेसर है जिसमें पावर सेविंग काफी अच्छी होती है और कंप्रेसर की लाइफ भी ज्यादा है। इसलिए दोस्तों इसके कंप्रेसर में मिलती है आपको दस साल की वारंटी और कुछ भी टेक्निकल इश्यू होता है तो उसकी वन ईयर की वारंटी आपको मिल रही है। दोस्तों अगर आपके पावर पावर की दिक्कत है, यानी लाइट नहीं आती, टाइम पे लाइट आती जाती रहती है, तो Whirlpool के इस फ्रिज को दोस्तों आप इन्वर्टर पे भी चला सकते हो। तो ये इन्वर्टर कंपेटेबल है। अगर इन्वर्टर में अगर पावर कंजप्शन की बात करें तो एक से दो सी एफ एल जितना पावर कंज्यूम करता है, उससे ज्यादा पावर कंज्यूम नहीं करेगा। दोस्तों Whirlpool ब्रांड की अगर आफ्टर सेल सर्विसिंग की बात करेंगे तो इनकी आफ्टर सेल सर्विसिंग बहुत अच्छी है। अगर Whirlpool के फ्रिज में कुछ खराबी आती भी है तो उनके स्पेयर पार्ट दोस्तों इजीली मिल जाते हैं रीजनेबल प्राइस में। तो अगर आपको कुछ भी क्वायरी है, डाउट है, क्वेश्चन है तो दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और दोस्तों जितने भी बेस्ट मॉडल है या Whirlpool का ये जो फ्रिज है इसकी लिंक भी मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी है। दोस्तों जाइए चेक कीजिए, आपको बाय करना है तो बाय भी कर सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.